हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे अपना lesson number nine, mapping our neighbourhood. यानी कि हम अपने आस पड़ोस की मैपिंग, उनका जो नक्शा, मैप क्या होता है, नक्शा कैसे बना सकते हैं या फिर कैसे हम पहचान बनाते हैं किसी जगह पर जब हम जाते हैं तो किस तरीके से वहाँ पर मैप बनाए जाते हैं या मैप की हेल्प से हम किसी प्लेस की लोकेशन कैसे पता लगाते हैं। There are many places and important buildings near our house. हमारे घर के आसपास बहुत सारी जगह होती हैं, बहुत सारी बिल्डिंग्स होती हैं, इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स। जैसे there may be a public park, आप में से किसी के घर के पास कोई पार्क हो सकता है, कोई स्कूल हो सकता है, पोस्ट ऑफिस हो सकता है। How do we explain the position of different place, तो फिर हम कैसे इनकी पोजीशन बताएंगे सबको। With respect to our house, to our friends, यानी आपको आप अपने दोस्तों से अपने घर के बारे में कुछ बताना हो, उसकी पोजीशन के बारे में बताना हो तो आप कैसे बताएंगे। आप लोग जब किसी को बताते तो ऐसे ही बताते हो ना पहचान के लिए कि मेरे घर के पास एक लेफ्ट साइड में एक पब्लिक पार्क है, राइट साइड में पोस्ट ऑफिस है, तो इस तरीके से हम उनको बताते हैं। We can do it by taking the help of the direction, तो इसको हम डायरेक्शंस की हेल्प से सभी को बताते हैं। A map of the area makes the work even simpler. अगर उस एरिया का मैप है हमारे पास या हमें मैप रीड करना आता है तो ये सब बताना, अपने घर की डायरेक्शन, अपने घर की लोकेशन बताना हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो उसमें सबसे पहला जो रोल है वो प्ले करते हैं landmarks. Landmarks किसको कहेंगे? Landmark are places, building, structure that are easily recognise in any locality और नेबरहुड। लैंडमार्क जो होते हैं वो ऐसी जगह होती हैं या कोई बिल्डिंग होती है या कोई भी स्ट्रक्चर होती है जो आसानी से पहचान ली जाती है जब भी हम किसी लोकेशन पर जाते हैं, कहीं पर भी जाते हैं। जैसे कि पहचान, हम कोई पहचान कर लेते हैं कि हम किसी के घर जाते हैं तो हमें ये पहचान होती है भाई उसके घर के पास जाएंगे तो उसके पास से कोई हमें टेम्पल मिलेगा, मंदिर मिलेगा। तो ऐसी जगह जिनको हम पहचान के तौर पर यूज़ करते हैं, पहचान किसी जगह की पहचान के लिए यूज़ करते हैं, उन्हें हम बोलते हैं landmarks. These help us to locate the place easily. ये landmarks जो होते हैं ये हमें किसी जगह की पहचान करने में, उसको ढूंढने में हमारी हेल्प करते हैं। ए हॉस्पिटल, ये लैंडमार्क कुछ भी हो सकता है, कोई हॉस्पिटल हो सकता है, टेम्पल हो सकता है, पार्क हो सकता है, या फिर वहाँ पर कोई पेड़ है, कोई ट्री है, तो उसको भी हम एक लैंडमार्क की तरह यूज कर सकते हैं। Landmarks are use to give correct direction to reach the place. Landmarks जो है वो हमें सही डायरेक्शन बता देते हैं किसी पर्टिकुलर जगह पर पहुंचने के लिए, यानी हमें पहचान हो जाती है। हमें किसी के घर जाना है तो हमें पहले से ही पहचान होती है भाई उसके घर के पास तो हमें एक बड़ा सा पेड़ दिखाई देगा, तो ये पेड़ क्या हो गया, लैंडमार्क। लैंडमार्क पेड़ की हेल्प से हमने पहचान लिया कि हाँ हम सही जगह पर आ गए हैं। इसके अलावा दूसरा मैप का जो दूसरा हिस्सा होता है वो होते हैं स्केच।
Sketch is a rough drawing. Sketch क्या होता है? रफ ड्राइंग। हम किसी जगह को, अगर हमने कोई जगह देखी है और हमें किसी दूसरे को बताना है कि वहाँ पर एग्जैक्टली क्या क्या था, कैसे क्या बना हुआ था, तो हम उसकी एक रफ ड्राइंग बना करके बता सकते हैं। It is usually made to direct someone to reach the place. और इस स्केच की हेल्प से हम किसी को बता सकते हैं, उसको उस जगह पर पहुँचने में हेल्प कर सकते हैं। It has important places which one which come on the way. It is not exact drawing. तो इससे हम एक रफ ड्राइंग बना के बता सकते हैं भाई आप लेफ्ट साइड में जाओगे तो आपको एक पार्क मिलेगा, आगे जाओगे तो आपको हॉस्पिटल मिलेगा। इस तरीके से एक छोटी सी आप रफली कोई ड्राइंग बना करके हम किसी पर्टिकुलर जगह के बारे में किसी को बता सकते हैं, उसकी वहाँ पर पहुँचने में हेल्प कर सकते हैं। इसका अगला जो है वो पोर्शन है वो है डायरेक्शंस। डायरेक्शंस के बारे में आप सब जानते हैं, हमारे पास मेनली चार डायरेक्शन होती हैं, north, south, east and west. यानी हम मेनली चार डायरेक्शंस की बात करते हैं, कौन कौन सी? North, south, east and west. If we stand in open, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी डायरेक्शन किस साइड में है? तो इसके लिए आप क्या करेंगे, if we stand in an open ground early in the morning, आप सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग किस समय, जब सन जो है वो राइज हो रहा होता है, राइजिंग सन के समय, facing the sun and stretch our hands, तो सन की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएंगे आप, सन की तरफ फेस कर लेंगे और अपने हाथों को लंबा फैला लेंगे। वी फेस द ईस्ट, जिस तरफ आपका फेस है, जिस तरफ आपका मुंह है, जिस तरफ आपको सन दिखाई दे रखा है, दे रहा है, वो कौन सी डायरेक्शन होती है? East. Our back will be to the west. जैसे यहाँ पर सन सामने है तो ये कौन सी हो गई? ईस्ट। इसके जस्ट पीछे कौन सी हो गई डायरेक्शन? वेस्ट। और हमारा जो लेफ्ट हैंड है, ये हमारा लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंड हमेशा किसको बताएगा? नॉर्थ को। और राइट हैंड जो है वो हमेशा किसको बताएगा? साउथ को। तो इस तरीके से खड़े होकर के हम चारों डायरेक्शंस का पता लगा सकते हैं, यानी सन की तरफ ईस्ट, जस्ट पीछे वेस्ट, लेफ्ट हैंड की साइड नॉर्थ और राइट हैंड की तरफ साउथ। तो इस तरीके से हम डायरेक्शंस को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके अलावा ये चार मेन डायरेक्शन है, इन चारों के अलावा चार और डायरेक्शंस हैं हमारे पास। जैसे ये ईस्ट है, ये साउथ है, इनके बीच की जो डायरेक्शन है वो क्या कहलाएगी? साउथ ईस्ट या ईस्ट ईस्ट साउथ। ठीक ऐसे यहाँ पर इस तरफ साउथ है, ये वेस्ट है, तो ये ये बीच की जो डायरेक्शन बनी ये क्या बन गई? South west. यहाँ पर इन दोनों के बीच की नॉर्थ वेस्ट और यहाँ और यहाँ के बीच की नॉर्थ ईस्ट। तो इस तरीके से हमारे पास चार मेन डायरेक्शन और उसके अलावा चार और, तो टोटल डायरेक्शंस कितनी हो गई हमारे पास? एट।